एक फलो की दुकान पर एक व्यक्ति खड़ा था वो केले के दाम पूछ रहा था दुकानदार ने उससे कहा 50 रुपे दरजन उसने सेव के दाम पूछे दुकानदार ने उससे कहा 200 रुपे दरजन इतने में ही एक व्रिद महिला आई उसने पुछा केले क्या भाव दिये दुकानदार ने कहा दस रुपे दरजन उसने पुछा सेव क्या भाव दिये दुकानदार ने कहा पचास रुपे दरजन उस महिला ने अपने जेव से कुछ सिक्के निकाले और बड़ी छोटी सी मात्रा में फल लेकर वहाँ से चले गई बाजू में जो व्यक्ति खड़ाता हो और हैरान हो गया उसने का अभी अभी आपने मुझे केले 50 रुपे दरजन और सेब 200 रुपे दरजन बताएं और आपने इस महिला को इतना कम क्यों बताया उस दुकानदार ने जवाब दिया साब इसका दुनिया में कोई नहीं है ये मेरी दुकान पर आती है मैं कई बार इसकी मदद करना चाहता हूँ इसको दान देना चाहता हूँ इसको फ्री में फल देना चाहता हूँ ये कभी नहीं लेती इसमें इतना ज़्यादा स्वावी मान है और मैंने देखा है ये जब भी मेरी दुकान आती है उस दिन मेरी बिकरी कई गुना बढ़ जाती है मुझे ऐसा लगता है ये मेरी दुकान आती रहे ये मुझसे लेती रहे इसकी मैं जैसे ही मदद करने की सोचता हूँ मुझे लगता है उपर वाला उस दिन मेरी मदद करने लग जाता है इसलिए मैं हमेशा इसको वो भाव बताता हूँ जिस भाव पर ये फल लेके चली जाए और उपर वाला मुझे महरवान हो जाए साथियों कहवत है जब आप दूसरों को देने के लिए अपनी जेव खोलते हैं उपर वाला आपको देने के लिए अपना दिल खोलता है एक अच्छे आदमी के पास धना है सौ लोगों का भला होगा एक बुरे आदमी के पास धना हैगा दुनिया में किसी का भला नहीं होगा साथियो यूरोप का एक रेश्टरो ध्यान आता है मुझे बीच में जब अनेग बार कहानी आई जिसमें यूरोप के एक रेश्टरो की बात आई मैंने व्यक्तिकत रूप से उस रेश्टरो को विजिट किया मैं वहां का आखो देखा हाल बता रहा हूँ जब भी उस रेश्टरो में कोई व्यक्ति जाकर एक कॉफी और करता है अपने लिए तो एक कप कॉफी मेरे लिए और एक कप कॉफी एनॉनिमस के लिए और Anonymous के लिए कार्थ है वो दो कॉफी के पैसे पटाता है एक कॉफी वो खुद पीता है दूसरी कॉफी का स्टिकर दिवाल पे चिपक जाता है कुछ देर बाद कोई गरीब कोई अंडर प्रिवलेज अफोर्ड ना कर सकने वाला व्यक्ति आता है और उस दिवाल से वो Anonymous वा कॉफी के लिए करते हैं वो बेकरी आइटम्स के लिए करते हैं वो अपने लिए लेते हैं और साथ में एक किसी अंजान व्यक्ति को दान दे देते हैं मैं धन्य हूँ ऐसे देशों की मानसिक्ता पर मैं धन्य हूँ ऐसे लोगों की मानसिक्ता पर जहां इस तरीके की सोच है आज मैं आपसे कहना चाहता हूँ यदि उपर वाले ने आपको सामर्थ द्वान बनाया है जितनी सामर्थों दिल से दान करेंगे न एक रुपे भी लाख रुपे के बराबर काम आएगा और साथियों एक बात आपसे और कहना चाहता हूँ जीवन में कभी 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 रिटायर होने की मत सोचना यदि आपको लगे मेरे पास बहुत हो गया है मेरे को और जुरुरत नहीं मैं शांती से बैठ जाओ तो बस उस दिन अपना पेड भर लेना और जितना एक्स्ट्रा कमाओ दुनिया के लिए कमाना उन लोगों के लिए कमाना जो आपके जितने भागिशाली नहीं है आज वारेन बुफे असी साल के हो गए है उसके बावजूद वो एक-एक मिनट कमाते है बिल गेट्स हर छण उनकी कमाई करोडों से बढ़ती है उसके बावजूद उन्होंने कमाना नहीं छोड़ा ये दुनिया के सबसे विनम्र लोग है ये खुद पे सबसे कम खर्च करते हैं आज भी अपने पुराने घर में रहते हैं आज भी समान निगाडियों में चलते हैं आज भी lowest luxury में जीवन व्यतीत करते हैं लेकिन ये कमाने में यकीन करते हैं क्योंकि उन्होंने दुनिया को बदलने की ठान लिये किसीने malaria को मिटाने का ठाना है किसीने polio को मिटाने का ठाना है किसीने hepatitis मिटाने का ठाना है किसीने AIDS मिटाने का ठाना है इन सबने कुछ न कुछ ठाना है इसलिए यदि आप में कमाने की काबिलियत है मेरे दोस्त तो कभी रिटायर मत होना जीवन की अंतिम सास तक कमाना उन लोगों के लिए कमाना जो आपके जितने भागिशाली नहीं है आज आपको संकल्ब देता हूं कली कुछ दान कीजिए किसी को कुछ धन दान कीजिए किसी को कहीं कुछ सेवा दान कर दीजिए किसी को कोई दवाई दान कर दीजिए किसी को शिक्षा दान कर दीजिए कब तक अपने हातों को ऐसा रखोगे कभी मंदिर में मांगते हो कभी मस्जिद में मांगते हो कभी गुर्दवारे में मांगते हो अरे हाथ ऐसा करने की जगा हाथ ऐसा कर दो जिस दिन हाथ लेने वाले की जगा देने वाला हो गया ना उस दिन उपर वाला आपकी चिंता खुद करेगा और जब उपर वाला किसी की चिंता करता है तो उसको अपनी चिंता करने की जुरुत में बढ़ती और हो सके तो अपने प्राफिट का या और बड़ा करना हो तो अपने टर्नोवर का छोटा सा एक हिस्सा संसार के लिए रख देना आपके साथ जो आपकी टीम काम करती है ISR, Internal Social Responsibility दुनिया में बड़ी बड़ी जगा बड़ी बड़ी चीजे बनाई है लेकिन आपकी अपने टीम के लोगों की फिक्र करिए यदि आपके स्टाफ में किसी का बच्चा ब्रिलियंट है शिक्चा नहीं ले पा रहा है उस बच्चे की शिक्चा की जिम्मेदारी ले ले लेजिए यदि आपके स्टाफ में किसी की बिटिया की शादी हो रही है वो सक्चम नहीं है तो अपनी कंपनी में कन्यादान का एक छोटा सा फंड रखिए यदि आप क्या कोई बिमार पड़ता है तो वो बिमारी से उसकी पूरी एकोनामी कर बला जाती है उसका मेडिकल इंशोरेंस कराईए यदि न कराया हो यदि संभव ना हो तो कम सकम उसकी हारी बिमारी में कुछ दान कीजिए आप से अपील करता हूँ बिना एक छण की देर की है आज ही दान स्टार्ट करिए जीवन का कोई भरोसा नहीं यदि ये वीडियो आप तक किसी के माध्यम से पहुचाओ तो प्लीज यूट्यूब पर जाईए उज्वल पाटनी चैनल को सब्सक्राइब करिए एक बात और कहना चाहूँगा इस वीडियो को आप सेकड़ो हजारों लोगों तक पहुचाईए यदि इस वीडियो के माध्यम से लोगों ने दान करना शुरू किया किसी गरीब की जिंदगी समरी किसी बच्चे को शिक्षा मिली किसी बिमार को दवा मिली तो उसके हिस्से का कुछ पुर्ण आपके कोटे में आएगा और कुछ पुर्ण मेरे कोटे में आएगा आईए मिल जुलकर एक शांदार दुनिया बनाए शुक्रिया, धन्यवाद, तेंक्यू